Hello everyone, Gautam online study YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। तो आज आपके लिए हम लेके आए हैं second class RPFSI constable 500 प्रश्न महत्वपूर्ण की सीरीज चल रही है, उसी में सामान्य अध्ययन और विज्ञान के प्रश्न कराए जाएँगे। ठीक है, सेकंड क्लास इसके पहले आप फर्स्ट वाला जरूर देख लें, महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके आने वाले एग्जाम के लिए। चलिए स्टार्ट करते हैं, बाकी बातें हम लास्ट में करेंगे, तो आप लास्ट तक जरूर देखिए। फर्स्ट क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन है, पेट में भोजन को पचाने के लिए किसकी खास आवश्यकता होती है? किसकी होती है? एंजाइम। एंजाइम की आवश्यकता होती है पेट में भोजन को पचाने के लिए। सेकंड है, अनुपुष्पी पादपों को किसमें रखा गया है? तो क्रिप्टोगैस, क्रिप्टोगैस में रखा गया है अनुपुष्पी पादपों को। थर्ड है, मानव शरीर में खून के शुद्धिकरण की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो डायलिसिस। डायलिसिस कहते हैं मानव शरीर में खून के शुद्धिकरण की प्रक्रिया को। नेक्स्ट है फोर नंबर क्वेश्चन, कौन सा एक कूट फल है? तो कौन सा है? सेब। सेब एक कूट फल है। ठीक है। फाइव नंबर है, मानव शरीर की सबसे लंबी हड्डी कौन सी होती है? तो फीमर होती है, जो कि जांघ की हड्डी होती है। ठीक है, पैर की, मानव शरीर की सबसे लंबी हड्डी होती है। सिक्स नंबर क्वेश्चन क्या है कि हिस्टोलॉजी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया? तो मेयर। मेयर ने किया हिस्टोलॉजी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग। सेवन नंबर क्वेश्चन है, नाइट्रोजन स्थिरीकरण में लेग हीमोग्लोबिन का क्या कार्य है? तो ऑक्सीजन का अवशोषण, ऑक्सीजन का अवशोषण करने का जो कार्य होता है नाइट्रोजन स्थिरीकरण में लेग हीमोग्लोबिन का होता है। एट नंबर क्वेश्चन है, सामान्यतः अंकुरण के लिए किसकी आवश्यकता नहीं होती है? तो प्रकाश, प्रकाश की आवश्यकता नहीं होती है अंकुरण के लिए। नेक्स्ट है नाइन नंबर क्वेश्चन है, पादपों में बना खाद्य पदार्थ पौधों के विभिन्न अंगों में किसके द्वारा पहुंचता है? तो फ्लोएम, फ्लोएम के द्वारा पहुंचता है पादपों में बना खाद्य पदार्थ पौधों के विभिन्न अंगों में। टेन नंबर है, हाइड्रोफोबिया रोग किसके द्वारा उत्पन्न होता है? तो विषाणु के द्वारा उत्पन्न होता है हाइड्रोफोबिया रोग। फिर देखें नेक्स्ट इलेवन है, मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग किस अंग में संपन्न होता है? तो छोटी आंत, छोटी आंत में संपन्न होता है मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग। ट्वेल्व नंबर है, स्तंभ मूल होती हैं क्या? अपस्थनिक जड़ें होती हैं। ठीक है, स्तंभ जो होती है मूलतः अपस्थनिक जड़ें होती हैं। फिर ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन है, सॉरी थर्टीन है, मिसप्रिंट है, कौन सी बीमारी जीवाणु संक्रमण के कारण होती है? तो कुष्ठ, कुष्ठ जो होता है जीवाणु संक्रमण के कारण होता है। नेक्स्ट है, आलू का खाने योग्य भाग कौन सा होता है? तना, तना होता है आलू का खाने योग्य भाग। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश संश्लेषण में पर्णहरित की भूमिका है किसकी? प्रकाश के संश्लेषण की। ठीक है, प्रकाश के संश्लेषण की पर्णहरित की भूमिका है प्रकाश संश्लेषण में।
नेक्स्ट है सिक्सटीन नंबर की तेल बीज वाली फसल किससे संबंधित होती है? वो होती है क्रूसीफेरी, क्रूसीफेरी से, सॉरी, क्रूसीफेरी से संबंधित होती है तेल बीज वाली फसल। सेवनटीन नंबर है कि द्विनाम पद्धति के प्रतिपादक कौन थे? तो कार्ल लीनियस थे द्विनाम पद्धति के प्रतिपादक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में रुधिर बैंक का कार्य कौन करता है? तो तिल्ली, तिल्ली जो होता है मानव शरीर में रुधिर बैंक का कार्य करता है। फिर नेक्स्ट है, भारतीय वनस्पति विज्ञान के जनक के नाम से कौन जाने जाते हैं? तो विलियम रॉक्सबर्ग, विलियम रॉक्सबर्ग भारतीय वनस्पति विज्ञान के जनक के नाम से जाने जाते हैं। फिर नेक्स्ट है, प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र कहाँ है? तो कशेरुक रज्जु में होता है प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सॉरी, अस्थियों का अध्ययन विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? तो ऑस्टियोलॉजी के अंतर्गत किया जाता है अस्थियों का अध्ययन। नेक्स्ट है ट्वेंटी टू क्वेश्चन की खसरा किस संक्रमण के कारण होता है? तो विषाणु के द्वारा होता है खसरा। नेक्स्ट है, कौन सा रुधिर समूह सर्वग्राही है? तो A B, A B blood group जो होता है सर्वग्राही होता है, और ओ ब्लड ग्रुप की बात करें तो सर्वदाता होता है, ठीक है। फिर देखिए नेक्स्ट है ट्वेंटी फोर, जेरेंटोलॉजी। जेरेंटोलॉजी किसके अध्ययन से संबंधित है? तो वृद्ध, वृद्ध के अध्ययन से संबंधित है जेरेंटोलॉजी। नेक्स्ट है ट्वेंटी फाइव की एस्केरिस द्वारा मनुष्य में कौन सा रोग उत्पन्न होता है? तो एस्केरिएसिस, एस्केरिएसिस उत्पन्न होता है एस्केरिस द्वारा मनुष्य में। फिर ट्वेंटी सिक्स है, डायनासोर कौन थे? तो मेसोजोइक सरीसृप थे, मेसोजोइक सरीसृप थे डायनासोर। ट्वेंटी सेवन है, जयांग का कौन सा भाग पराग ग्रहण करता है? तो वो होता है वृत्तिकांग्र, ठीक है, वृत्तिकांग्र होता है जो कि जयांग का भाग पराग ग्रहण करता है। ट्वेंटी एट है, किस पौधे में बीज होता है लेकिन फल नहीं होता? तो साइकस, साइकस होता है जो कि पौधे में बीज होता है लेकिन उसे फल नहीं होता है। ट्वेंटी नाइन है, जंतुओं में होने वाला फुट एंड माउथ रोग किसके कारण उत्पन्न होता है? तो विषाणु के कारण उत्पन्न होता है फुट एंड माउथ रोग। नेक्स्ट है थर्टी की भारतीय वनस्पतिक सर्वेक्षण का मुख्यालय कहाँ है? तो कोलकाता, कोलकाता में है भारतीय वनस्पतिक सर्वेक्षण का मुख्यालय। थर्टी वन है, बीज किससे विकसित होता है? बीजांड से विकसित होता है बीज। फिर देखें नेक्स्ट है, जीन किसमें उपस्थित अवस्थित होते हैं? तो वो होते हैं गुणसूत्रों, गुणसूत्रों में अवस्थित होते हैं जीन। थर्टी थ्री है, कोशिका की आत्महत्या की थैली कौन कहलाती है? तो वो होती है लाइसोसोम, लाइसोसोम को कहा जाता है कोशिका की आत्महत्या की थैली।
थर्टी फोर है, पाचन क्रिया में प्रोटीन किस पदार्थ में बदल जाते हैं? तो एमिनो अम्ल एमिनो अम्ल में बदल जाते हैं पाचन क्रिया में प्रोटीन। नेक्स्ट है थर्टी फाइव की एबी रुधिर समूह के व्यक्तियों को यूनिवर्सल रेसिपिएंट कहते हैं, क्योंकि क्योंकि उसके रुधिर में जो होता है प्रतिकारक नहीं पाए जाते हैं, इसलिए एबी रुधिर समूह के व्यक्तियों को यूनिवर्सल रेसिपिएंट कहते हैं। थर्टी सिक्स है, देशों में से कौन से पौधे के तने का उत्पादन नहीं है? तो कपास कपास के पौधे के तने का उत्पादन नहीं होता है। फिर थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन है कि लाइकेन लाइकेन किन दो वर्ग के पौधों से प्राप्त मिलकर बनता है? तो वह कौन से? कवक और शैवाल, कवक और शैवाल से मिलकर लाइकेन बनता है। थर्टी एट है, वीनस की पुष्प मंजूषा या वीनस के फूलों की डालियाँ के नाम से कौन जाना जाता है? तो यूप्लेक्टेला, यूप्लेक्टेला जाना जाता है, ठीक है, वीनस की पुष्प मंजूषा या वीनस के फूलों की डालियों के नाम से। थर्टी नाइन है, सेरेब्रम किससे संबंधित है? तो मस्तिष्क से संबंधित है सेरेब्रम। फोर्टी नंबर क्वेश्चन है, बस लास्ट ही चल रहे हैं, आप लास्ट तक जरूर देखिएगा। फोर्टी नंबर क्वेश्चन क्या है कि एंटीबॉडी का मुख्य कार्य किसके विरुद्ध होता है? तो संक्रमण, संक्रमण के विरुद्ध होता है एंटीबॉडी का मुख्य कार्य। फोर्टी वन है, जड़ें किस रूप में विकसित होती हैं? तो जड़ें मूलांकुर से विकसित होती हैं। फोर्टी टू है कि फाइलेरिया नामक रोग किसके द्वारा उत्पन्न होता है? तो वो होता है वुचेरिया वेनाक्राफ्टी, वुचेरिया वेनाक्राफ्टी के द्वारा उत्पन्न होता है फाइलेरिया नामक रोग। सॉरी। फिर देखें नेक्स्ट है, विषाणु में क्या होता है? तो विषाणु में क्या होता है? न्यूक्लिक अम्ल और प्रोटीन होता है, ठीक है, विषाणु में। 44 एड्स का कारण क्या है? तो वायरस, वायरस के द्वारा होता है एड्स। फिर 45 है, किसके द्वारा अनुवांशिकता के विज्ञान को अनुवांशिकी कहा गया है? तो वैटसन, वैटसन नामक वैज्ञानिक के द्वारा अनुवांशिकता के विज्ञान को अनुवांशिकी कहा गया है। नेक्स्ट है 46 किस अम्ल की उपस्थित मानव पेट में होती है? तो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की उपस्थित मानव पेट में होती है अम्ल की, ठीक है। 47 है, दूध के दही के रूप में जमने का क्या कारण है? तो लैक्टोबैसिलस, लैक्टोबैसिलस के कारण दूध का दही के रूप में जमना तो होता है, ठीक है। 48 है, टीबिया नामक हड्डी किसमें पाई जाती है? तो यह टांग में पाई जाती है, ठीक है, टीबिया नामक हड्डी। फिर देखिए नेक्स्ट है 49 की वन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो देहरादून में स्थित है वन अनुसंधान संस्थान। फिर लास्ट क्वेश्चन है आज का कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया किसमें होती है? तो क्लोरोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट के द्वारा होती है प्रकाश संश्लेषण की क्रिया, ठीक है। तो ये आज का लास्ट क्वेश्चन था। अगर आपको क्वेश्चन इंपॉर्टेंट लगे हों तो वीडियो को लाइक कर देना है, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें, जिससे कि जब वीडियो अपलोड हो, जब लाइव क्लास हो तो नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और आप सबसे पहले देख सकें। अन्य कोई डाउट हो आपके पास, क्वेश्चन हो तो मैसेज करें हमारे WhatsApp official number nine four zero six five one five seven five zero में। कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी सजेशन देना हो तो ज़रूर संपर्क करें, ठीक है। Thank you.